बात कर लेते हैं अब उजयन की जहाँ पर भारी बारश की विज़े से एक बड़ा हादसा हो गया महाकाल आरती से जस्ट पहले हुए हादसे से मंदिर में अफरात अफरी मज गई मलबे में दबने से दो लोगों की मौत हो गई है आसपास दुकान लगा रहे व्यापारी भी इस दिवार की चपेट में आगा है फिलाल रेस्क्यू कर सभी को बचा लिया गया है पूरी ख़बर आपको दिखाते हैं MP के उजयन महाकाल मंदिर के पास एक पूरानी दिवार गिरने से बड़ा हादसा हो गया दो लोगों की मौत हो गई और दो की हालत गंभीर है जबकि एक व्यक्ति को हलकी चोड थी उसको डिस्चार्ज किया जा चुका है ये घटना महाकाल आर्ति के थोड़ी देर पहले की है उजयन में भारी बारिश का दौर लगातार जारी है लेकिन ये बारिश महाकाल मंदिर के पास हादसे का सबब बन गई दर्वसल महाकाल मंदिर के साथ नंबर गेग के सामने भगवान गनेश का मंदिर है इसके साथ ही एक पूरानी दीवार है भारी बारिश की वज़े से पानी का दबाव नहीं सह पाई और अचानक भरभरा कर छह गई फिलाल उजैन जिला प्रशाषन ने मितिकों के लिए 4-4 लाग तो वहीं घायलों के लिए 50-50 हजार रुपए की आर्थिक सहायता का ऐलान किया है और मुख्यमंत्री मोहन यादो ने भी घटना को लेकर सोशल मीडिया पर पोस्ट कर श्रधान जिली देते हुए कहा कि अत्यंत कोशिक शेत्र के कई गाउं में बाढ का अनुमान है यानि आने वाले दिन बिहार के कई जिलों के लिए काफी भारी हो सकते हैं क्योंकि मौसम विभाक की ओर से बारिश का अलर्ड जारी किया गया है पांच जिलो के लिए रेड अलर्ट है ये रेड अलर्ट वाले जिले हैं पश्टमी चमपारण, पूर्वी चमपारण और कई ऐसे इलाके हैं जहाँ पर यलो अलर्ट भी जारी किया गया है पहले उसने नील गाए के बच्चे को अपना शिकार बनाना चाहा लेकिन गाहवालों की सक्रीता से अन्हुनी टल गई और इसके बाद अजगर को काबू में करने के लिए गाहवालों ने खूब संघर्श भी किया यूपी की आजमगर में विशाल का अजगर देखने से हलकम बच गया ये तस्वेरे निजामबाद तहसील किये पहले जाबाद गाओं की हैं जहां भारी भरकम अजगर ने नील गाए के बच्चे को जकड लिया था वो नील गाय के बच्चे को अपना शिकार बना नहीं वाला था तभी गाउंवालों नो इसे देख लिया ग्रामेडों ने फॉरण नील गाय के बच्चे को अजगर के चंगुल से छुडाया और उसे एक टोकरी में बंद कर दिया अजगर कुछ देर तक तो शांत रहा लेकिन उसके बाद वो भागने की कोशिच करने लगा मौके पर मौजूद कहीं गाउंवाले खुद को खत्रे में डाल कर उसे बोरे में बंद करने का पयास करने लगे वीडियो में आप देख सकते हैं कि एक युवक छाते के सहारे अजगर को काबू करने की कोशिच कर रहा है और दूसरा उसे बोरे में बंद करने के लिए जी तोड महरत कर रहा है लेकिन अजगर काबू में नहीं आता काफी मशक्कत के बाद गाओं वालों ने अजगर को पकड़ कर एक बोरे में बंद कर दिया इसके बाद अजगर मिलने के सूचना वन विभाग को दी गई मौके पर पहुंची वन विभाग की टीम अजगर को अपने साथ ले गई और उसे जंगल में छोड़ दिया फिल्हाल इलाके में खुले जानवनों को लेकर लोग चौकस है